प्रस्कार्थ देंग कि यहीं रिश्तों का तानाबाना बुनते हुए न सारे सीरिills को देखा होगा साथ ही देखा होगा कभी रिश्तों का टोट ना उनका विखाड ना टोटने फिर जूड़ जाना और जूड़के एक बहर फिर से इक तूड़ जाना लेकिन यहां शो में मसला कुछ और है क्योंकि यहां रिष्टों का चक्रव्यू मौझूद है जी हां बात करें हैं हाल फिलाल में शुरू हुए सीरल और इतनी जल्दी सभी की दिलों में अपनी खास जगा बना चुके शो रिष्टों का चक्रव्यू की जो अपने और में मज़दार ट्विस्ट के साथ कहानी में आगे बढ़ने चार रहा है खबर देरे की शो में अभी तक अनामी को बनारस की गलियों से उठा कर सतरुपा यूं तो ले आई है लाल महल में और अब पूरी पूरी कोशिशे कर रही है अपने गलतियों को सुधारने की भी और लाल महल का वारिस अनामी को साबित करने में भी और इसी की शुरुवात कर दी है सतरुपा ने कुछ इस तरह से केप शो के अतर आने वाले एपिसोर्ट में बहुत कुछ होगा जो बदल जाएगा क्योंकि शोर से जुड़ा प्रोमा बेक आउट हो चुका है जहां अधिराज को सतरुपा जबरदस्ती कह रही है कि वो डियाने टेस्ट के अर्जी कोट में दे ताकि अनामी के डियाने के लिए खुट कोट के ओर्डर्स आ जाएए वहीं दूसरे तरफ ये पूरी चाल को खत्म करने के लिए अनामी अलगी खेल खेल रही है जहां वो बलदेग को किसी पेपर्स पर साइन करने के लिए कह भी रही है और साथ ही फोर्स भी कर रही है और समझा रही है कि अगर वो इन पेपर्स पर साइन करता है तो वही होगा जो अनामी और बर्देव दोनों ही चाहते हैं हाला कि वो पेपर्स किस बात के होने वाले हैं यह देखना रहने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंट्रोस्टिंग साथ ही यह भी बता देते हैं आपको कि अब यही वो ट्विस्ट होने वाला है जिसके बाद अनामी से लेकर सत्रुपा और लाल महर में मौझूद सभी की जिंदगी हमीशा हमीशा के लिए बतल जाए की तो वह रेखना होने वाला है बागई काफी जादा इंट्रोस्टिंग किया खे डियने टेस्ट की रिपोर्ट्स किया आती हैं बन रही है हमारे साथ और साथे सब्सक्राइब कीजिए हमारा चानल टॉप नूज जिस्ट फर यू टॉप नूज से आस था के डिपो प्र मोर देटेल सब्सक्राइब और चानल and please hit the bell icon so you never miss update from top news